हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Sarkari भारत में। तो फ्रेंड्स, आज SSC JE का जूनियर इंजीनियर के लिए सिविल, मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल जो एग्जामिनेशन 2023 हुआ था उसका रिजल्ट आ चुका है। तो इसमें देखिए रिजल्ट क्या आया है और कट ऑफ मार्क्स कितनी गई है। आप में से बहुत सारे स्टूडेंट का ये प्रश्न होगा। तो देखिए कितने स्टूडेंट क्वालिफाई किए हैं। तो ये वैकेंसीज थी ईडब्ल्यूएस में एक सौ उनतीस थी, एक सौ उनतीस क्वालिफाई कर गए हैं। एससी से दो सौ दस के दो सौ दस। तो कुल मिलाकर यहाँ पर अगर बात की जाए तेरह सौ चौहत्तर कैंडिडेट क्या हैं क्वालिफाई किए हैं इस एग्ज़ाम में। कट ऑफ मार्क्स कितनी गई है, तो कट ऑफ मार्क्स आप सिविल इंजीनियरिंग के लिए देख सकते हैं। यहाँ पर ईडब्ल्यूएस के लिए फोर्टी थ्री, तीन सौ उन्नीस दशमलव नौ चार कट ऑफ मार्क्स देखने को मिली है, जबकि एससी कैटेगरी के लिए दो सौ तिरानवे, एसटी कैटेगरी के लिए दो सौ निन्यानवे कट ऑफ मार्क्स यहाँ पर देखने को मिली है। ओबीसी के लिए तीन सौ उन्नीस और ई, जनरल कैटेगरी के लिए यहाँ पर जो कि सबसे हाई भी आपको देखने को मिलेगी वो है आपकी तीन सौ पच्चीस। क्लियर है। तो ये था डिपार्टमेंट कोड बी के लिए था। डिपार्टमेंट कोड डी के लिए यहाँ पर ईडब्ल्यूएस की तीन सौ अड़तीस है, जबकि जनरल कोड के लिए जनरल की बात करें तीन सौ छियालीस है। अदर कैटेगरी के लिए तीन सौ ग्यारह, तीन सौ तेरह और दो सौ सड़सठ के करीब यहाँ पर कट ऑफ मार्क्स देखने को मिली है। तो ये थी आपकी सिविल सिविल इंजीनियरिंग के लिए department code B, D, F और जी और आई के लिए यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। के के और एम के लिए भी दे रखी है। तो ये अपने पोस्ट कोड के हिसाब से आप लोग चेक कर सकते हैं। जबकि इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए बात करें तो यहाँ पर कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा हाई देखने को मिली है। ईडब्ल्यूएस के लिए चार सौ तीन, जबकि एससी के लिए तीन सौ उन्यासी, एसटी के लिए तीन सौ तिरसठ, जनरल कैटेगरी के लिए चार सौ चार कट ऑफ मार्क्स यहाँ पर देखने को मिली है। क्लियर है। तो यहाँ पर आप लोग देखेंगे हर पोस्ट कोड के लिए यहाँ भी दे रखे A B C E H और जे एल कोड जो पोस्ट कोड था उसके लिए दे रखी है। क्लियर। तो ये थी आपकी कट ऑफ मार्क्स जो कि अभी अभी थोड़ी देर पहले ही एसएससी जेई के द्वारा जारी हुई है। अगर आप लोग एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you for watching this video.